राम, जय श्री राम, जय हो bagheshwar dham सरकार। सबसे पहले रक्षाबंधन के हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। वैसे हर वर्ष रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है, लेकिन रक्षाबंधन हर वर्ष श्रावण महीना की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। लेकिन यह बात जानना बहुत ही ज़रूरी है कि रक्षाबंधन हमें भद्रा काल में भूल करके भी नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि भद्रा काल में रक्षाबंधन मनाना बहुत ही अशुभ माना जाता है। शास्त्रों में भी यह बताया गया है कि भद्रा का त्याग करके ही रक्षाबंधन का पर्व हमेशा मनानी चाहिए। वैसे इस बार की पूर्णिमा तिथि भी दो दिनों का है, जिसके कारण से रक्षाबंधन किस दिन मनाया जाए ये बहुत ही संशय की बात हो गई है। बहुत से लोग हमेशा उलझन में हैं कि आखिर रक्षाबंधन 30 अगस्त को मनाएं या 31 अगस्त को, किस दिन मनाएं, ये बहुत ही उलझन की समस्या बन गई है। वैसे ही आज मैं इस वीडियो में आपको यही बातें बताऊंगा कि रक्षाबंधन मनाने का सही तारीख व सही समय क्या है, रक्षाबंधन 30 अगस्त को मनाएं या 31 अगस्त को। वैसे रक्षाबंधन को बांधते समय भद्रा काल का समय का बहुत ही विशेष ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि भद्रा काल का साया जो इस बार रक्षाबंधन के त्यौहार पर बहुत ही बुरी तरीके से पड़ गया। इस वजह से हम सभी लोगों को राखी बांधने का शुभ मुहूर्त जानना अति आवश्यक है। आखिर भाई की कलाई में राखी किस समय बांधे जिससे भाई का दिन दूना रात चौगुना वृद्धि हो, सब कुछ अच्छा हो। इस वजह से आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेगा, ताकि आप भी रक्षाबंधन से जुड़ी सभी प्रकार के जानकारी जान सकें। तो चलिए हम लोग जानते हैं, वैसे रक्षाबंधन यदि देखा जाए तो हर साल मनाया जाता है और रक्षाबंधन का त्यौहार एक ऐसा त्यौहार जो भाई बहन का प्यार का प्रतीक होता है। इस दिन बहन भाई की कलाई में राखी बांधती है और लंबी उम्र और स्वास्थ्य की कामना करती है, और भाई भी अपनी बहन की सदा रक्षा करने का वचन देता है। लेकिन राखी बांधते समय भद्रा काल का बहुत ही विशेष ध्यान रखा जाता है, क्योंकि भद्रा काल में राखी बांधने से बहुत ही अशुभ बताया गया है। तो भूल करके भी कोई भी बहन भद्रा काल में राखी न बांधे। इसके पीछे एक पौराणिक कथा भी है। भद्रा काल में ही रावण ने अपनी बहन सुपनखा से राखी बंधवाया था, जिसके वजह से एक वर्ष के अंदर ही उसका सारा का सारा विनाश हो गया, सर्वनाश हो गया। और दूसरा यदि रीजन देखा जाए तो भद्रा जो है शनि की बहन है और ब्रह्मा जी का साप मिला है कि जो भी इस समय कोई शुभ काम या कोई मांगलिक काम करेगा तो उसका परिणाम बहुत ही अशुभ होता है। इस वजह से आप कभी भी गलती से भी भद्रा के समय राखी रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाएँ। सबसे पहले रक्षाबंधन मनाने के लिए किया गया जाता है। सबसे पहले भाई और बहन कोई भी हो, स्नान आदि करके आपको नए वस्त्र यदि पहन लेते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। वैसे यदि देखा जाए तो शुभ अवसर पर काले कपड़े नहीं पहनना चाहिए। सुबह सुबह सबसे पहले आपको भगवान की पूजा करें, भगवान के लिए थाली लगाएँ, अक्षत, दूब, जो कुछ भी सामान होते, घी का दीपक, सब सारे सामग्री का एक थाली लगाकर सबसे पहले भगवान की पूजा करें, तब जाकर के आप जो उस थाली को ले जाइए, भाई को आरती दिखाएँ। लेकिन जब आप राखी बांधे तो भाई का मुख जो हमेशा उत्तर की तरफ होना चाहिए तथा बहन पश्चिम की तरफ मुख करके भाई की कलाई में राखी बांधी तो सुख शुभ परिणाम होता है। सबसे पहले राखी बांधने से पहले भगवान गणेश को राखी अवश्य ही बांधना चाहिए, तब जाके अंत में भाई के कलाई में राखी बांधे। सबसे पहले तिलक लगाएँ, रोली चंदन अक्षत लगाएँ, थोड़ा सा फूल छिड़के, उसमें घी का दीपक जरूर जलना चाहिए, आरती दिखाएँ, तब जाकर के आप जो भाई के दाहिने हाथ के कलाई में राखी बांधें। वैसे भाई का मुख जो है उत्तर की तरफ होना बहुत ही जरूरी है और बहन की मुख जो है पश्चिम की तरफ होना चाहिए। उसके बाद राखी बांधने के बाद जो है भाई अपने बहन के लिए रक्षा का वचन देता है तथा बहन अपने भाई के लिए शुभ अच्छा आगे बढ़ने के लिए ये भी कामना करती है। राखी राखी बांधने के बाद भाई अपने बहन को उपहार अगैर बगैर बहुत कुछ दे सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं आखिर साल 2023 में रक्षाबंधन कब मनाया जाएगा, इसका सही तिथि और सही तारीख, सही मुहूर्त क्या है। क्योंकि सही मुहूर्त में यदि आप कोई भी काम करते हैं तो आपके जीवन में अनेक प्रकार के सुख समृद्धि ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और आपका दिन दूना रात चौगुना वृद्धि होती है। इस वजह से रक्षाबंधन का त्यौहार भी मनाने के लिए सही मुहूर्त और सही तारीख को जानना अति आवश्यक है। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं आखिर सही तारीख क्या है। तो चलिए आखिर पूर्णिमा तिथि की शुरुआत कब से है, क्योंकि रक्षाबंधन का त्यौहार जो पूर्णिमा तिथि में ही मनाया जाता है। तो पूर्णिमा की तिथि जो है 30 अगस्त को सुबह दस बजकर के अंठावन मिनट के समय हो रहा है और इसकी समाप्ति 31 अगस्त को सात बजकर छियालीस मिनट पर सुबह में हो रही है। इस वजह से 30 अगस्त को ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना बेहद ही शुभ रहेगा, क्योंकि पूरा का पूरा दिन जो है हमारा पूर्णिमा का दिन रहेगा। वैसे यह दिन जो है भगवान गणेश का होता है, रक्षाबंधन और भैया का भैया दूज, ये दोनों पर्व ऐसे होते हैं जो भगवान गणेश के दिन होता है। और इन दिनों में सबसे पहले आप सभी लोगों को, हम सभी लोगों को भगवान गणेश की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। लेकिन राखी बांधते समय हम सभी को ये bhadra का समय का बहुत ही ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि bhadra में भूल करके भी राखी नहीं बांधना चाहिए। लेकिन हम सभी लोगों को ये भी जानना जरूरी है कि आखिर bhadra का समय कब से कब तक है। तो चलिए जानते हैं bhadra की समाप्ति कब है। bhadra की समाप्ति हमारा 30 अगस्त को नौ बजकर दस मिनट पर रात के समय होगा, जिसके वजह से आप जो है पूरे दिन में 30 अगस्त को राखी नहीं मना सकते। रात के समय में नौ बजकर के दस मिनट पर bhadra की समाप्ति हो रही है। तो bhadra के पश्चात ही यदि आप राखी बांधते हैं तो बहुत ही शुभ रहता है। यदि वैसे देखा जाए तो bhadra की शुरुआत 30 अगस्त को सुबह दस बजकर के बावन मिनट पर लग रही है और इसकी समाप्ति रात के समय में नौ बजकर के एक मिनट के। इस वजह से यदि आप 30 अगस्त बुधवार को ही bhadra का साया समाप्त होने के बाद यदि राखी मनाते हैं तो बहुत ही अच्छा हो जाता है। और बड़ी ही खुशी की बात है कि 30 अगस्त बुधवार को ही bhadra का साया समाप्त हो जाएगा। इसके बाद जो आप जो रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं। वैसे इस बार की राखी का शुभ मुहूर्त रात में प्रदोष काल में ही रहेगा। तो राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है? शुभ मुहूर्त जो है रात के समय में प्रदोष काल में नौ बजकर के एक मिनट से नौ बजकर के पच्चीस मिनट में, कुल यदि समय देखा जाए तो चौबीस मिनट का ये बहुत ही शुभ मुहूर्त है। और bhadra में यदि आप राखी बांधते हैं तो घर परिवार का विनाश हो जाता है, भाई को कभी भी आगे बढ़ने का कोई मौका नहीं मिलता है। लंकापति रावण ने अपनी बहन सुपनखा से भी bhadra में ही राखी बंधवाया था, जिसके वजह से उसका सर्वनाश हो गया। इसलिए कभी भी bhadra में राखी न बंधवाए। रह गई बात रह गई बात आखिर bhadra समाप्त होने के बाद जो मात्र 24 मिनट का जो रात के समय का राखी बांधने का बहुत ही शुभ मुहूर्त और मंगलकारी रहेगा। थोड़ा कठिन जरूर है, लेकिन यह समय भाई बहन के लिए अति शुभ है। इस वजह से इस रात के समय में यदि आप भाई की कलाई में राखी बांधते तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही मांगलिक रहेगा। लेकिन कई लोगों के यहाँ परंपरा होती है कि सूर्यास्त के बाद कभी राखी नहीं बन, बनाते हैं, रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाया जाता है। इस वजह से आप जो है 31 अगस्त को रक्षाबंधन का त्यौहार बड़े ही खुशी से आप मना सकते हैं। वैसे इस बार का रक्षाबंधन का त्यौहार देखा जाए तो दो दिनों का हो गया, क्योंकि रक्षाबंधन का त्यौहार आप 31 अगस्त को पूर्णिमा तिथि समाप्त होने से पहले ही आप जो भाई के कलाई में राखी बांधने का कार्यक्रम कर सकते हैं। 31 अगस्त को पूर्णिमा जो तिथि है सात बजकर के छियालीस मिनट से पहले ही पूर्णिमा का समय जो समाप्त हो रहा है, तो सात बजकर छियालीस मिनट तक जो है पूर्णिमा का समय रहेगा। इस वजह से इस समय तक आप जो रक्षाबंधन का त्यौहार बड़े ही खुशी से मना सकते हैं। लेकिन आपको कभी भी रक्षाबंधन त्यौहार मनाना चाहिए तो सूर्योदय के पश्चात अर्थात सूर्य उदय होने के बाद ही रक्षाबंधन मनाएं। लेकिन हम लोगों को ये भी जानना जरूरी है किस दिन सूर्योदय कब हो रहा है, तो सूर्योदय सुबह पाँच बजकर के अड़तालीस मिनट पर होगा। इस वजह से आप जो पाँच बजकर के अड़तालीस मिनट से लेकर के सात बजकर के छियालीस मिनट के बीच में यदि आप जो है भाई के कलाई में यदि राखी बांधती हैं तो बहुत ही अच्छा होगा। और सही मुहूर्त में राखी बांधने से भाई को कई लाख गुना फायदा होता है, कभी उसका अमंगल नहीं होता है। और ऐसे बहन भाई की हमेशा जो है का सही कामना करती है, मांगलिक होता है और सब कुछ अच्छा होता है तथा भाई भी अपनी बहन के रक्षा का वचन देता है। इस दिन भाई को अच्छे से विधिवत सब कुछ करके भाई की कलाई में राखी बांधना चाहिए। इन दिनों राखी बांधने से लाखों नहीं करोड़ों में आपका भाई खिलेगा। उसके ऊपर कभी कोई ग्रह दोष, राहु, केतु, शनि का कोई भी प्रकोप नहीं लग सकता है, कोई बुरी साया नहीं पड़ सकती है। इस वजह से आप सभी लोगों को 31 अगस्त को सात बजकर के छियालीस मिनट में ही राखी मना लेना चाहिए। वैसे भाई के कलाई में कभी भी किसी बहन को काली राखी नहीं बांधनी चाहिए। हमेशा लाल बंधन या लाल रक्षा सूत या लाल रक्षा बंधन ही हमेशा बांधें। भाई अपनी बहन को उपहार में बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन भाई अपनी बहन के उपहार में कोई चाकू, छुरी या धारीदार चीज़ें नहीं दे, सफ़ेद कपड़ा नहीं दे, चप्पल आदि नहीं दे। तो देना क्या, पैसा दे सकता है, कोई गहने दे सकता है, कोई अच्छा कलर का कपड़ा दे सकता है, लेकिन सफ़ेद कपड़े भूल करके भी नहीं दे। तो आज हमने इस वीडियो में रक्षाबंधन के पूरी के पूरी आपको जानकारी दी कि रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाना अति शुभ है। यदि मेरे द्वारा दी गई ज्ञान आपको अच्छी लगी हो तो कम से कम वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और साथ में सब्सक्राइब बिल्कुल ही कर दीजिएगा।